गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक टॉपिक लेकर आया हूँ। ये टॉपिक है square root of decimal numbers, ठीक है। तो इसमें हम पता करेंगे कि भाई डेसिमल नंबर का square root कैसे फाइंड करना है। तो इससे पहले मैं video शुरू करूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस video को अंत तक देखना ज़रूर भूलें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। देखो, सबसे पहले हमने एक नंबर लिया है 2.56। ये जो नंबर है ये क्लास 8 की मैथ की बुक से square and square root chapter से लिया गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर ऐसे एक बॉडी बनाना है, ठीक है। इसको कहा जाएगा डिविडेंड, ये है डिवाइजर और ये है क्वाशिएंट, इधर आएगा आपका रिमाइंडर, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंस है। अब यहाँ पे हमें क्या करना होता है कि यहाँ पे ये जो नंबर है 2.56, इसके हमें पेयर्स बनाने होते हैं, ठीक है। 5 6 2। अब इधर देखो एक ज़ीरो लगा देंगे। पेयर हमें राइट साइड से बनाना होता है, तो देखो इधर वाला साइड राइट होता है और इधर वाला साइड लेफ्ट होता है, यानी हिंदी में बोलें तो ये बायां होता है और वो दायां होता है। तो हमें दाएं साइड से पेयर बनाना है, तो एक पेयर हमने इसको बना लिया और एक पेयर हमने इसको बना लिया। देखो यहाँ पर 2 था तो आगे हमने जीरो लगा लिया और ये पेयर कंप्लीट हो गया। अब जो पहला पेयर है फ्रॉम लेफ्ट साइड, यानी कि बाएं तरफ से जो पहला पेयर है वो है 0 2। तो हम देखेंगे जो 0 2 है वो किसके स्क्वायर के बीच में लाई करता है। तो फॉर एग्जांपल 1 स्क्वायर 1 और 2 स्क्वायर 4, तो ये ज़्यादा हो जा रहा है तो हम फिर ये वाला लेंगे, ठीक है। ये नहीं लेंगे क्योंकि 2 का स्क्वायर 4 हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, इसका मतलब हम 1 लेंगे। तो 1 से इसको डिवाइड करेंगे तो 1 यहाँ भी राइट करेंगे, ठीक है। और इस 1 को लिखेंगे इसके नीचे 1 स्क्वायर 0 1, मतलब जो स्क्वायर आएगा हमें वो राइट करना है। ये वाला जो चीज़ है उसको हमें यहाँ पे लिखना है और ये वाला जो चीज़ है इसको हमें यहाँ पर और यहाँ पे लिखना है, ठीक है। फिर ये जो क्वाशिएंट में आया है इसी को हमें प्लस भी करना है, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा 2। इसको ऐसे लिखना है कि यहाँ पर एक डिजिट और राइट करने के लिए स्पेस बचा रहे, ठीक है। अब इसको जब हम सब्ट्रैक्शन करेंगे तो 2 माइनस 1 करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 1। और ये जो पूरा पेयर होता है, मतलब कि जो दोनों नंबर होते हैं वो एक साथ लिखे जाते हैं, यानी कि 5 6 एक साथ लिखे जाएंगे। और चूंकि यहाँ पे डेसिमल था तो वो डेसिमल अब हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। अब ये हो गया हमारे पास 2 5 6। तो हम यहाँ पे कौन सा नंबर इसकी जगह पर लिखे हैं इस जगह पे कि ये 256 आ जाए। तो अभी आप इसके लिए देखिए, जैसे यहाँ पर ये वाला सेक्शन जो है, हमने यहाँ पे लिखा हुआ है टू और इसके बीच में कोई स्पेस रख, छोड़ रखा है। इस स्पेस में हमें वो डिजिट फिल करना है और उसी से मल्टीप्लाई करें तो ये जो 156 है या तो इससे छोटा आए या तो इसके बराबर आए, यानी कि less than or equal to. तो यहाँ पर मान लीजिए मैं एन फिल करता हूँ तो एन से हमें मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो मैं नंबर लूंगा तो मान लीजिए वन लेता हूँ यहाँ पर, तो वन से मल्टीप्लाई भी करता हूँ तो ट्वेंटी वन आएगा, तो बहुत छोटा है। अगर मैं टू लेता हूँ यहाँ पर और टू से मल्टीप्लाई भी करता हूँ तो फोर्टी फोर आएगा, ये भी बहुत छोटा है। तो इस प्रकार से हमें कई बार ट्रायल करने के बाद में वो नंबर मिलेगा। दूसरा तरीका क्या है, आप इसको देखिए टू को और इसके दो डिजिट देखिए फिफ्टीन को। देखिए हम टू का टेबल कितनी बार पढ़ सकते हैं, तो हम जो टू का टेबल है उसको अराउंड सेवन टाइम्स पढ़ सकते हैं। कितनी बार पढ़ सकते हैं? सेवन टाइम्स पढ़ सकते हैं। टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ पर हम क्यों ना सेवन रख के चेक कर लें। तो यहाँ पर जब सेवन रखेंगे तो सेवन से मल्टीप्लाई भी करेंगे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन टू जा फोर्टीन और फोर नाइनटीन, कितना हो जाएगा? सेवन टू जा फोर्टीन वन नाइनटीन। तो ये तो बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, हम सिक्स पे चेक कर लेते हैं। किस पे चेक कर लेते हैं? सिक्स पे। तो सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी, सिक्स टू जा ट्वेल्व प्लस थ्री फिफ्टीन। तो बिल्कुल यहाँ पर सिक्स रखने पर आ जा रहा है, तो आप यहाँ पर भी राइट करोगे सिक्स और यहाँ पर भी आप राइट करोगे सिक्स और यहाँ पर आप राइट करोगे वन फिफ्टी सिक्स। और जब माइनस करोगे तो रिमाइंडर जीरो हो जाएगा। जिस स्टेप पे रिमाइंडर जीरो हो जाता है हमारा, उसी स्टेप पे कोशिएंट जो होता है वो हमारा आंसर होता है। तो कोशिएंट कितना आया है? One point six. It is the square root of two point five six. ठीक है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। यानी कि हम फाइनली जो आंसर लिखेंगे कि square root of two point five six is equal to one point six. ठीक है, जिस स्टेप में कोशिएंट हमारा जीरो होता है उस स्टेप में जो कोशिएंट होता है वही हमारा square root होगा और आंसर होगा। ठीक है, ये वाला जो सेक्शन है ये आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये बस रफ वर्क है। ठीक है, तो आप इतना राइट डाउन कर लीजिए।